Welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे papaverine injection के बारे में बात करेंगे। इस इंजेक्शन का उपयोग कब करते हैं, इस इंजेक्शन के क्या साइड इफेक्ट होते हैं, मेडिकल स्टोर पर यह इंजेक्शन किस नाम से मिलता है और हमें ये इस इंजेक्शन की कितनी डोज लेनी चाहिए, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि papaverine injection का उपयोग इरेक्टाइल डिसफंक्शन में करते हैं। अब ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता क्या है? ऐसे पुरुष जो संभोग करते समय उनके लिंग के अंदर जो कठोरता होती है ये ख़त्म हो जाती है या वे पुरुष अच्छी तरह से संभोग नहीं कर पा सकते, उस कंडीशन में हम ये इंजेक्शन उनको लगाते हैं। अब हम बात करेंगे मेडिकल स्टोर पर ये इंजेक्शन किस नाम से मिलता है और कितनी डोज में ये आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। ये आपको 2 ml का एम्पुल मिलेगा और पेपावरिन नाम से ही आपको ये मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे इस इंजेक्शन को लगाने का क्या तरीका होता है। इस इंजेक्शन को आप जो पेनिस होता है, लिंग होता है, उसमें ही ये इंजेक्शन हम लगाते हैं। अब इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं? यदि आप इस इंजेक्शन को लगाने के बाद उसका जो लिंग होता है वह कठोर हो जाता है और कठोर होने के बाद 4 या 5 घंटे बाद भी नॉर्मल नहीं होता, तो उस कंडीशन में आप डॉक्टर के पास जाके इसका Treatment लो। यदि आप इस इंजेक्शन को लगाने के बाद आपके कमर में दर्द होता है, आपको थकान महसूस होती है, आपको चलने में तकलीफ़ होती है या बैठने में उठने में तकलीफ़ होती है, तो आप ये इंजेक्शन उस टाइम नहीं लगाना चाहिए, आप ये इंजेक्शन स्टॉप कर दो। अब हम बात करेंगे किन लोगों में ये इंजेक्शन हम नहीं लगा सकते। जो लोग अल्कोहल पीते हैं, स्मोकिंग करते हैं, उनमें हम ये इंजेक्शन नहीं लगा सकते। यदि किसी पेशेंट के हार्ट वाली डिजीज़ है, कार्डिया जैसी प्रॉब्लम है, उनमें भी हम ये इंजेक्शन नहीं लगा सकते। यदि किसी पेशेंट के अंदर एलर्जी वाली प्रॉब्लम होती है तो उस कंडीशन में हम ये इंजेक्शन उस पुरुष को नहीं लगा सकते। इस इंजेक्शन का उपयोग आपको क्या करना है, आपको ये इंजेक्शन पेनिस में ही लगाना है सेक्स करने से पहले, और आप इस इंजेक्शन को लगाने के बाद आप आराम से अपनी वाइफ से संभोग कर सकते हो। यदि आपका पेनिस 4 या 5 घंटे के बाद नॉर्मल नहीं होता तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाके इसका Treatment लो। उस कंडीशन में क्या होता है कि डॉक्टर आपके पेनिस से कुछ ब्लड निकालता है और ब्लड निकालने के बाद आपका पेनिस नॉर्मल हो जाता है। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए thank you so much.